नमस्कार, welcome to study IQ. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे कि दुनिया में कौन-कौन से देश हैं जो Happy हैं कि डोनाल्ड ट्रंप बन चुके हैं यूएसए के 47 प्रेसिडेंट और कौन-कौन से Countries हैं जो Sad हैं कि ट्रंप अब आ गए, अब तो देखिए हमारे लिए प्रॉब्लम्स बढ़ने वाली हैं। Now obviously thumbnail को देख के आपके माइंड में सवाल आएगा, पुतिन ठीक है, काफी Happy लग रहे हैं, इंडिया उतना Happy नहीं लग रहा जितना रशिया है, इसका क्या रीजन है? देखो यहां पर हमको देखना होगा कि कौन सा कंट्री ट्रंप से कितना गेन करेगा। भारत की अगर मैं बात करूं, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताता हूं। फर्स्ट अप, डोनाल्ड ट्रंप 2025 में ही भारत आएंगे। जी हाँ, 2024 ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया, कुछ ही महीने बचे हैं। 2025 में आप देखोगे डोनाल्ड ट्रंप भारत में आएंगे। रीजन क्या है? रीजन है क्वाड समिट। जो बाइडन की गड़बड़ की वजह से जो क्वाड समिट 2024 में होना था भारत में, ये हुआ था यूएस में, और इंडिया का क्वाड समिट शिफ्ट कर दिया गया 2025 में। अब इसका फायदा ये होगा कि डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंसी संभालते ही पहले साल ही भारत में आएंगे। बहुत अच्छा, इससे मैं कहूंगा एक बेस, एक फाउंडेशन बन जाएगी इंडिया यूएस रिलेशंस की। बहुत सारे टॉपिक्स जो डिस्कस करने हैं दोनों Countries को, यहाँ पे दोनों डिस्कस कर सकते हैं। और आप इमेजिन कर सकते हो कि डोनाल्ड ट्रंप इंडिया को लेकर काफी पॉजिटिव भी फील कर रहे होंगे, क्योंकि बहुत सारे अमेरिकन इंडियंस ने, प्राइमरली जो हिंदू रिलीजन के अमेरिकन इंडियंस हैं, इन्होंने ह्यूज स्केल पर वोट किया है डोनाल्ड ट्रंप के लिए। आप सोशल मीडिया पे देखोगे कई अमेरिकन इंडियंस ने ऑन रिकॉर्ड ये कहा है कि मैं ट्रंप को सपोर्ट करता आ रहा था और इस बार भी मैंने ट्रंप को ही वोट किया है। और जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने इलेक्शन से पहले कैंपेन के दौरान ये कहा था कि ये हिंदूज ग्लोबली, दुनिया भर में जो हिंदूज हैं, इनकी प्रोटेक्शन के लिए काम करेंगे, इसको प्रॉमिस करेंगे कि हिंदूज की जो राइट्स हैं इनको डिफेंड किया जाए। इस वजह से भी मैं आपको बता दूं, देखो ट्रंप को अगर मैं बात करूं माइनॉरिटी वोट्स की, तो दो कम्युनिटीज ने भर के वोट किया है। एक तो इंडियन अमेरिकन्स, दूसरे ज्यूइश अमेरिकन्स। बताया जा रहा है कि 1980 के बाद से पहली बार है कि Jewish Americans, Jewish Americans obviously वो लोग चाहते हैं एक ऐसा प्रेसिडेंट जो इसराइल को हमेशा सपोर्ट करे, इसराइल की जो वॉर है उसको सपोर्ट करे। तो ज्यूइश अमेरिकन्स ने रिकॉर्ड नंबर पे डोनाल्ड ट्रंप के लिए वोट किया है। और इस वजह से आप देखोगे ट्रंप जब इंडिया में आएंगे इनको बहुत अच्छा welcome मिलेगा, जब ये इसराइल में जाएंगे तब भी आप देखोगे इनको बहुत ही अच्छा welcome मिलने वाला है। और जयशंकर साहब से जब रिसेंटली पूछा गया कि देखिए डोनाल्ड ट्रंप के बारे में आपका क्या विचार है, इनका पहला आंसर था क्वाड। याद रखिएगा 2017 से पहले बराक ओबामा के टेन्योर में क्वाड अलायंस ऑलमोस्ट डेड हो चुकी थी। ट्रंप ने वापस क्वाड अलायंस को जिंदा किया है और अब पॉसिबिलिटी है कि जब ट्रंप भारत में आएंगे क्वाड समिट को अटेंड करने के लिए, तो भारत और यूएस के बीच में डिफेंस रिलेटेड बहुत सारी और डेवलपमेंट्स हो सकती हैं, क्योंकि इससे पहले भी ट्रंप की फर्स्ट टर्म में आपको याद होगा हमने कॉमकासा, लेमोआ, बेका जैसे एग्रीमेंट्स ये साइन किए थे यूएसए के साथ। ट्रंप ने ऑलमोस्ट आप कह लीजिए एक फाउंडेशन रख दी थी एक स्ट्रॉन्ग इंडो यूएस पार्टनरशिप की। और अगर यहाँ पे आपका सवाल ये है कि देखिए चाइना के साथ तो हमारे रिलेशंस अब इंप्रूव हो रहे हैं ना, तो क्वाड की इतनी इंपॉर्टेंस आपको दिख रही है? बिल्कुल दिख रही है। जब तक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में जो भी डिस्प्यूट्स हैं ये रिजॉल्व होकर इंडिया और चाइना की एक प्रॉपर इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं बनती, तब तक देखिए क्वाड की इंपॉर्टेंस मैं कहूंगा इंडिया के लिए बिल्कुल हमेशा रहेगी। और क्वाड को ट्रंप जितना प्रमोट करेंगे उतना चाइना में प्रेशर आएगा कि इंडिया के साथ अब रिलेशंस ठीक करने का समय आ चुका है। तो this is a huge positive for India. उस सब के अलावा ट्रंप देखिए रशिया पर से जो सैंक्शंस हैं ये लिफ्ट कर देंगे। मैं आपको बता दूं, मेरे कई जो मित्र हैं आज के समय मॉस्को में, पीटर्सबर्ग में, उनमें से कई लोग जियो पॉलिटिक्स में काफ़ी रुचि रखते हैं। उन सब ने ये कहा है कि हम बहुत खुश हैं कि डोनाल्ड ट्रंप आ चुके हैं, क्योंकि ट्रंप ने ऑन रिकॉर्ड ये कहा है कि मैं वॉर ख़त्म कर दूंगा, यूक्रेन रशिया वॉर की प्राइमरली बात कर रहे थे, और साथ ही साथ रशिया पर से जो यूएस के सैंक्शंस हैं ये हटा दूंगा। रशिया पे जैसे मैंने आपको बताया बीस हज़ार से ऊपर सैंक्शंस हैं। इन सैंक्शंस की वजह से इंडिया रशिया से डिफेंस इक्विपमेंट परचेज भी नहीं कर पा रहा। तो रशिया पर से जो ये बहुत सारे सैंक्शन जब हटेंगे, रशियन इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा होगा और साथ ही साथ भारत को भी और ऑप्शंस मिलेंगे। हम कल को चाहें तो रशिया से वेपन्स परचेज कर सकते हैं। इवन ऑयल की अगर मैं बात करूं, कच्चे तेल की, तो कच्चे तेल के दाम ट्रंप के अंडर बहुत ज़्यादा गिर सकते हैं, क्योंकि ट्रंप ये चाहते हैं कि यूएसए भी कच्चा तेल ह्यूज स्केल पर प्रोड्यूस करे। तो इंडिया के सामने ऑप्शन होगी कि हम रशिया का कच्चा तेल या फिर अमेरिकन क्रूड ऑयल कुछ भी परचेज कर सकते हैं। मार्केट में क्रूड ऑयल की भरमार होगी, it will be very easy to buy. अब यहाँ पे आपका सवाल आ सकता है कि अच्छा भरमार ही भरमार होगी, ऑयल ही ऑयल होगा, सब कुछ बढ़िया हो जाएगा, तो फिर इंडिया अच्छे से स्माइल क्यों नहीं कर रहा? देखिए अच्छे से स्माइल इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स भी आएंगी ट्रेड को लेकर। डोनाल्ड ट्रंप काफ़ी कठिन सवाल पूछेंगे भारत से कि अमेरिकन कंपनी जब आपके देश में कुछ एक्सपोर्ट करना चाहती है तो इतने सारे टैरिफ क्यों लगाते हो? कई सेक्टर्स में हो सकता है कि भारत को टैरिफ्स हटाने हो। इलॉन मस्क को तो मैं आपको बता दूं, सिंस इलॉन मस्क ने इतनी ज़रा हेल्प करी है ट्रंप की, कोई बड़ी बात नहीं है। ट्रंप इंडियन गवर्नमेंट पे प्रेशर डाले कि टेस्ला की अब आराम से एंट्री कराओ इंडिया में। जो भी पहले कुछ मनमुटाव था कि पहले मैन्युफैक्चरिंग करोगे, मैन्युफैक्चरिंग नहीं करोगे, सब खत्म करके आप टेस्ला को एक फ्री एंट्री दो, एक कंप्लीट एंट्री दो इंडियन मार्केट में, और साथ ही साथ स्टारलिंक की भी एंट्री कराएंगे। डोनाल्ड ट्रंप इलॉन मस्क के लिए देखिए बहुत कुछ मैं कहूँगा एज हिज सपोर्टर, ये कई कंट्रीज को ये कहेंगे कि इलॉन मस्क की कंपनीज को आप एक्सेस दीजिए अपनी मार्केट का, तो वो प्रेशर इंडिया पे भी आएगा। वो उस प्रेशर के साथ हम क्या करेंगे वो देखना होगा। But overall great news for India. और इंडिया के साथ ही देखिए एक देश है बांग्लादेश। बांग्लादेश की अगर मैं बात करूं तो बांग्लादेश एज ए कंट्री देखिए इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बट मोहम्मद यूनुस ये बिल्कुल नर्वस फील कर रहे होंगे। मोहम्मद यूनुस देखिए बहुत ज़रा करीबी हैं यूएस की डेमोक्रेट पार्टी के, प्राइमरली मैं कहूँगा जो क्लिंटन्स हैं, Hillary Clinton, Bill Clinton, Obama, उनके ये बहुत करीबी हैं। ट्रंप के एक्चुअली ये काफ़ी बार आलोचना कर चुके हैं, क्योंकि सिंस इनकी नज़दीकी बहुत ज़्यादा है क्लिंटन से, क्लिंटन्स डेमोक्रेट पार्टी को बिलोंग करते हैं। तो 2016 में जब ट्रंप पहली बार बने थे प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए, उस वक्त Mohammad Yunus being a loyal supporter of Bill Clinton, Hillary Clinton, इन्होंने कहा था कि ट्रंप की जीत एक सोलर एक्लिप्स की तरह है, मगर जो एक उजाला है जो एक दिन आएगा वो इतना दूर नहीं है। बेसिकली ट्रंप की इन्होंने खुल के आलोचना करी थी और ट्रंप ऐसी बातें भूलते नहीं है, ये मैं आपको बता दूं। इसलिए अगेन जो रिसेंटली इन्होंने ये भी कहा कि बांग्लादेश में जो आज के समय हो रहा है बहुत गलत है, जबकि करंट यूएस एडमिनिस्ट्रेशन इसको लेकर बिल्कुल चुप है। इस वजह से बांग्लादेश में जो अभी इंटरिम सरकार है ये काफ़ी नर्वस होगी। ट्रंप डेफिनेटली प्रेशर डालेंगे बांग्लादेश की इंटरिम सरकार पे कि शेख हसीना की पार्टी पे जो क्रैकडाउन कर रहे हो ये मत करो, जल्द से जल्द इलेक्शंस करवाओ, उसके बाद लोगों को डिसाइड करने दो कि वो किसको चुनते हैं। और आप कह लीजिए बांग्लादेश में जेन्युइन डेमोक्रेसी इससे हो सकता है कि लौट जाए। अभी के लिए बांग्लादेश में जो सिस्टम चल रहा है इट इज़ वेरी वियर्ड, बहुत लंबा समय हो चुका है, अब तक यहाँ पे इलेक्शंस नहीं हुए। बाकी आप अगर बाकी कंट्रीज़ की अगर हम बात करें इंडिया के आसपास जो बाकी देश हैं, पाकिस्तान को छोड़ के पाकिस्तान पे आऊँगा अभी, नेपाल, भूटान, बाकी कंट्रीज़ की मैं बात करूँ तो ट्रंप को एक्चुअली 2016-17 के आसपास लगता था कि नेपाल, भूटान ये भारत के पार्ट है, और लिटरली इन्होंने नेपाल को कुछ और ही बोल दिया था, भूटान को भी कुछ और ही बोल दिया था, भूटान को इन्होंने बटन बोल दिया था। तो बाकी कंट्रीज़ को लेकर ये इतने चिंतित होंगे नहीं। पाकिस्तान की अगर मैं बात करूँ, वेरी इंटरेस्टिंग केस। आप एक बात नोट करना, डोनाल्ड ट्रंप ने हर चीज़ पर ट्वीट करी है, जो हिंदूज हैं इन बांग्लादेश उन पर अटैक्स हो रहे हैं उस पर भी ट्वीट करी, एक बार भी इमरान खान पे ट्वीट नहीं करी। जबकि डोनाल्ड ट्रंप पर्सनल लेवल पे मैं आपको बता दूं इमरान खान को पसंद करते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करते हैं। मैंने दोनों की जो आप कह लीजिए केमिस्ट्री देखी है, दोनों काफ़ी पुराने दोस्त हैं। ट्रंप और इमरान खान की दोस्ती के बावजूद एक बार भी ट्रंप ने यह नहीं कहा कि इमरान खान को जो जेल में डाला हुआ है बहुत गलत है। इससे एक इंडिकेशन मिलती है कि पाकिस्तान यूएस के रिलेशंस में कुछ ज़्यादा बदलेगा नहीं। ये पॉसिबिलिटी है कि यूएस जो एड, मिलिट्री एड ओपन करने वाला था पाकिस्तान के लिए, डोनाल्ड ट्रंप वापस इसको ब्लॉक कर सकते हैं। That can very much happen. उसके अलावा आई डोंट रियली थिंक कि इमरान खान को निकालने में कुछ हेल्प करने वाले हैं ट्रंप। पाकिस्तान में जो इमरान खान के सपोर्टर्स हैं उनको उम्मीद है ट्रंप से कि Trump being an agent of change, हर जगह ये चेंज ला रहे हैं, तो शायद ये इमरान खान को सपोर्ट कर दे, बट नहीं, इसके चांसेस काफ़ी कम लग रहे हैं। At least for the time being मैं कहूँगा काफ़ी कम लग रहे हैं।
ना फिर अगर हम बात करें चाइना की, now this is very important. Trump का ये प्लान है कि चाइना से जो भी चीज़ें यूएसए इंपोर्ट करता है उस पर साठ परसेंट टैरिफ ये लगा देंगे। साठ परसेंट एक ह्यूमंगस नंबर है, आप खुद इमेजिन कर सकते हैं। जो चीज़ सौ डॉलर की पहले बिकती थी चाइनीज इन यूएस, ये एक सौ साठ डॉलर की बिका करेगी। इंडियन वियतनामीज कंपनीज के पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी कि हम लोग यूएस में एक्सपोर्ट कर सकते हैं कम दामों पर। पहले चाइनीज कंपनीज अपने दम पे दाम कम करके बेचती थी यूएसए में, टैरिफ लगने के बाद इंडियन कंपनीज को ह्यूज एडवांटेज मिल जाएगा। एंड uh, बिल्कुल इससे इंडिया के जो एक्सपोर्ट्स हैं टू यूएस बढ़ सकते हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ा वैक्यूम जो जगह चाइनीज प्रोडक्ट्स छोड़ेंगे वहां पर बिल्कुल बाकी कंपनीज अपना जो स्टेक है बढ़ा लेंगे। चाइना के लिए ट्रंप बहुत बुरे हैं, just absolutely bad in every way shape और फॉर्म। एक अच्छी बात चाइना को ये लग सकती है कि ट्रंप वॉर नहीं चाहते, तो कल को अगर शी जिनपिंग अटैक करते हैं ताइवान को, तो परहैप्स जिस तरीके से जो बाइडन यूक्रेन की हेल्प के लिए कूद गए थे, ट्रंप हो सकता है कि इतना कुछ ना करे ताइवान के लिए। ना फिर फाइनली हम यहाँ पर बात करते हैं कनाडा की। ना मैं यहाँ पर खालिस्तान वाला इशू डिस्कस नहीं करने वाला, क्योंकि ट्रंप की नीति क्या है खालिस्तान इशू को लेकर ये देखना होगा। जो सिचुएशन है निज्जर किलिंग को लेकर कॉम्प्लिकेटेड है, देखना होगा कि डोनाल्ड ट्रंप क्या जस्टिन ट्रूडो को ये कहते हैं कि सुनो, मेरी कोशिश है कि इंडिया और जी सेवन कंट्रीज के रिलेशन सुधरे, जो तुम कर रहे हो उससे मेरे एक प्रयास में विफलता आ रही है। तो देखना होगा ट्रंप की ओवरऑल नीति क्या है खालिस्तान वाले मामले में। बट अगर मैं बात करूं डायरेक्ट यूएस कनाडा रिलेशंस की, ट्रंप कनेडियन डॉलर को डुबा देंगे। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात कनेडियन मीडिया खुद लिख रहा है। रीजन मैं आपको ये बताता हूं, ट्रंप यूएसए में कॉर्पोरेट टैक्स और कम करने वाले हैं, जिससे क्या होगा कि बहुत सारे कनेडियन इन्वेस्टमेंट्स ये जाएगी यूएस की तरफ, कनेडियन डॉलर और कमजोर होगा। और कनाडा देखिए बहुत सारा पैसा कमाता है, विदेशी मुद्रा कमाता है ऑयल एक्सपोर्ट करके, तेल एक्सपोर्ट करके। तो जो ट्रंप का आइडिया है कि यूएसए भी ऑयल एक्सपोर्ट करेगा, उससे कनेडियन एक्सपोर्ट्स को कंपटीशन मिलेगा, दुनिया भर में ग्लोबली ऑयल की कीमतें गिरेगी, जिससे कनेडियन एक्सपोर्ट्स भी कम होंगे और कनेडियन डॉलर की ठीक ठाक पिटाई होने वाली है। जब ट्रंप की फर्स्ट टर्म थी तब भी कनेडियन डॉलर बहुत गिरा था, सेकेंड टर्म में भी लग रहा है कि कनेडियन डॉलर को अच्छे से ये नुकसान पहुंचाएंगे। तो जो कनाडा आपको Sad दिख रहा था ना, इसके पीछे एक जेन्युइन रीजन है। ऐसा नहीं है कि जस्टिन ट्रूडो को डांट के आ जाएंगे। ट्रंप के आने से कनेडियन इकोनॉमी को झटका लगेगा। और एक्चुअली मैं देख रहा था कि कनाडा के इवन जो ऑपोजिशन पार्टी के लीडर्स भी हैं, पियर पॉलिवियर, वो भी कह रहे हैं कि देखिए हमें कनाडा में अब टैक्सेस कम करने होंगे, ट्रंप को चुनौती देनी है अगर, तो हमें भी कुछ ना कुछ करना होगा। तो बिल्कुल जस्टिन ट्रूडो बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप बन चुके हैं द प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए.
और फाइनली अगर यहाँ पे मैं बात करूँ यूरोप की, देखिए यूरोप में ना रिसेंटली एक सर्वे हुआ, सभी यूरोपियन कंट्रीज में लोगों से पूछा कि क्या आप ट्रंप को सपोर्ट करते हैं, क्या आप चाहते हैं कि ट्रंप जीत जाएं? तो इंटरेस्टिंगली ऑलमोस्ट सारे यूरोपियन कंट्रीज ने, स्पेशली जर्मनी ने, सबने कहा कि हम चाहते हैं कमला हैरिस जीत जाए। ट्रंप तो देखिए बहुत ज़रा ख़राब बातें करते हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रो रशिया है, ऐसी बातें यूरोपियन सिटीजन्स ने कही है। अब यहाँ पे आप कहोगे ऐसा क्या कह दिया ट्रंप ने? कुछ महीने पहले ट्रंप ने ये कह दिया था कि मैं रशिया को कहूँगा कि नेटो के साथ जो करना है करो, जो यूरोप के साथ करना है करो, मैं इनकी रक्षा करने के लिए नहीं आ रहा, क्योंकि ये पेमेंट उतनी करते नहीं है जितनी इनको करनी चाहिए। लिटरली इन्होंने कहा था, Trump says he would encourage, ये कहेंगे रशिया को जो करना है करो, do whatever the hell they want. ये भाषा देखिए यूरोपियंस को अच्छी नहीं लगती। यूरोप जैसे वो खुद को कहते हैं गार्डन है दुनिया का, तो गार्डन में ऑब्वियसली ये नहीं चाहेंगे कि आग लग जाए। तो यूरोप ऑब्वियसली बिल्कुल इस वक्त नाराज़ है कि ट्रंप बन चुके हैं यूएस के प्रेसिडेंट। तो ये देखिए अभी करंट सिचुएशन है यूक्रेन का, आप समझ सकते हैं क्या हाल होने वाला है। ट्रंप ने बार बार अपने भाषणों में कहा है कि ज़ेलेंस्की को बहुत सारे बिलियंस ऑफ डॉलर्स मिल रहे हैं यूएसए से, जब ये प्रेसिडेंट बनेंगे तो ऐसा नहीं होगा। बेसिकली ट्रंप जल्द से जल्द यूक्रेन पे प्रेशर डालेंगे, जो ज़मीन गई गई, अब बस वॉर ख़त्म करो। रशियंस के लिए ये ब्यूटीफुल News होगी, उनके देश का विस्तार भी हो गया, जो सैंक्शंस लगे थे वो भी हट गए। बोनांजा मतलब व्लादिमीर पुतिन का जो जुआ था काम कर गया। सो रशियंस ऑब्वियसली बहुत खुश हैं यहाँ पर। आ, देखना ये होगा कि यूक्रेन रशिया वॉर कैसे रुकती है, कब रुकती है, बट ओवरऑल ये स्थिति है इस वक्त दुनिया की, and this is how the world is reacting to Donald Trump's victory. Finally आपसे पूछूंगा यहाँ पे एक सवाल। देखिए हाल ही में भारत और वियतनाम का एक युद्ध अभ्यास हुआ है विनबैक्स के नाम से। आपको बताना है कि भारत का वो कौन सा राज्य है जहां पे विनबैक्स का पांचवा एडिशन 2024 में हुआ है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान या फिर सिक्किम। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग देंगे सही आंसर उनकी कमेंट को मैं दूंगा हार्ट, ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही आंसर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, studyiq के पास आपके लिए कोर्सेज हैं फॉर वेरियस एग्जामिनेशन जो आप परचेज कर सकते हैं study I Q dot com पे। सिंपली आपको करना क्या है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप studyiq की वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप studyiq के लोगों पे क्लिक करेंगे आप वेरियस कोर्सेज कर सकते हैं purchase that are offered by study I Q. जो studyiq का फास्ट ट्रैक फाउंडेशन बैच है ये आपकी काफ़ी हेल्प करेगा for the upcoming UPSC examination. उसके अलावा एसएससी, बैंक, वेरियस एग्जाम के कोर्सेज यहाँ पे आपको मिलेंगे that you can purchase. But जो यहाँ पे प्राइस लिखा है, never pay this price. Simply यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 और प्राइसेस अपने आप गिरना शुरू हो जाएंगे। You will be able to save a lot of money. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.